हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे YouTube channel critical study में। आज है 14 जून 2024 और 14 जून 2024 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे वह उनसे रिलेटेड फैक्ट के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय अभिलेखागार दिवस कब मनाया गया है? तो हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय अभिलेखागार दिवस मनाया गया है 9 जून को। ऑप्शन बी राइट होगा। बीकानेर स्थित राजस्थान राज्य अभिलेखागार दिवस के सबसे अच्छे और चर्चित अभिलेखागारों में से एक है। इस अभिलेखागार की स्थापना 1955 को यानी 1955 को हुई है और यह अपनी विपुल व अमूल्य अभिलेख निधि के लिए प्रतिष्ठित है। अभिलेखागार देश का पहला ई अभिलेखागार बना है। अब बात है इम्पोर्टेंट डे की, तो जून में जितने भी इम्पोर्टेंट डे हैं डिस्कस कर लेते हैं। 1 जून को मनाया गया है विश्व दुग्ध दिवस, 2 जून को मनाया गया है तेलंगाना स्थापना दिवस, 3 जून को मनाया गया है विश्व साइकिल दिवस, 4 जून को मनाया गया है आक्रामकता के शिकार मासूम बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, 5 जून को मनाया गया है विश्व पर्यावरण दिवस, 6 जून को मनाया गया है संयुक्त राष्ट्र रूसी भाषा दिवस, 7 जून को मनाया गया है विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, 8 जून को मनाया गया है विश्व महासागर दिवस, 9 जून को मनाया गया है विश्व प्रत्यानयन दिवस और अंतर्राष्ट्रीय अभिलेखागार दिवस। दो इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं 9 जून को। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो दूसरा क्वेश्चन क्या है, हाल ही में कौन ग्रामीण विकास विभाग के निदेशक के रूप में नियुक्त हुए हैं? तो इस क्वेश्चन का right answer option C right होगा, राजप्रिय सिंह। ये है राजप्रिय सिंह जो कि 2010 बैच के IFOS अधिकारी राजप्रिय सिंह को ग्रामीण विकास मंत्रालय के तहत ग्रामीण विकास विभाग में निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। 2010 बैच के भारतीय वन सेवा अधिकारी राजप्रिय सिंह को ग्रामीण विकास मंत्रालय के तहत ग्रामीण विकास विभाग के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। और भी इम्पोर्टेंट है जिन्होंने नियुक्ति हुई है। पहला है राकेश रंजन को कर्मचारी चयन आयोग का अध्यक्ष भी नियुक्त किया गया है। प्रदीप कुमार त्रिपाठी को लोकपाल का सचिव भी नियुक्त किया गया है। पी संतोष को नार्सल का MD and CEO भी नियुक्त किया गया है। संजीव जैन को विप्रो के नए COO बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में पेरू और किस देश ने शांतिपूर्ण चंद्र अन्वेषण के लिए आर्टेमिस समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा, स्लोवाकिया।
स्लोवाकिया देश के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। अब बात है स्लोवाकिया की, तो ये है मैप में स्लोवाकिया। इसकी कैपिटल क्या है? ब्रटिस्लावा। ब्रटिस्लावा इसकी कैपिटल है। प्राइम मिनिस्टर कौन है? Robert Fico. Currency क्या है? यूरो है इसकी करेंसी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चौथा क्वेश्चन है, किस देश की संसद और नेशनल असेंबली को राष्ट्रपति ने भंग कर दिया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा, फ्रांस देश की संसद और नेशनल असेंबली को राष्ट्रपति ने भंग कर दिया है। अब राष्ट्रपति ने भंग किया है तो राष्ट्रपति कौन है? एमानुएल मैक्रोन है। फ्रांस की कैपिटल क्या है? पेरिस है फ्रांस की कैपिटल। प्राइम मिनिस्टर कौन है? प्राइम मिनिस्टर है गैब्रियल अर्टल, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है ना। करेंसी क्या है? यूरो यहाँ की करेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने नॉर्वे शतरंज का खिताब जीता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए जू वेजुन और ऑप्शन बी मैग्नस कार्लसन, यानी ऑप्शन सी राइट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ये हैं मैग्नस कार्लसन और ये हैं जू वेजुन, जिन्होंने नॉर्वे शतरंज का खिताब जीता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में खबरों में रहा मोंगला बंदरगाह किस देश में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, बांग्लादेश में स्थित है मोंगला बंदरगाह। अब बात है बांग्लादेश की, तो ये है मैप में बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका। करेंसी क्या है? बांग्लादेशी टका यहाँ की करेंसी है। प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना यहाँ की प्राइम मिनिस्टर हैं। और गवर्नर की बात, सॉरी प्रेसिडेंट की बात करें तो मोहम्मद शहाबुद्दीन यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो बांग्लादेश से हैं। बांग्लादेश ने अंडर 19 एशिया कप का खिताब भी जीता है। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री ने मुस्लिम देशों के लिए साझा मुद्रा की वकालत की है, ठीक है ना। और बांग्लादेश में 2 दिवसीय नजरुल उत्सव शुरू हुआ है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में कौन अल्टीमेट फाइटिंग चैंपियनशिप जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है? तो इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा, पूजा तोमर। ये है पूजा तोमर जो कि UFC fight जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी। पूजा तोमर ने UFC 2024 में ब्राज़ील की रेयान ड्रॉन्स सेंट्रोस को हराकर अल्टीमेट फाइटिंग चैंपियनशिप में फाइट जीतने वाली भारतीय बनकर इतिहास भी रचा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रितिका हुड्डा ने बुडापेस्ट रेसलिंग में सीरीज में कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, रजत पदक जीता है। कौन? रितिका हुड्डा। ये है रितिका हुड्डा जो कि भारतीय पहलवान हैं। इन्होंने शनिवार को बुडापेस्ट में दूसरी रैंकिंग सीरीज में महिलाओं में 76 किलोग्राम वर्ग में रजत पदक जीता है।
पेरिस जाने वाली भारतीय पहलवान को 3-4 मुकाबलों में इक्वाडोर में जेनेसिस रियास्को को 4-0 से हराया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में फोन पे ने किस देश में पिकमी के साथ साझेदारी की है? तो इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा, श्रीलंका। श्रीलंका जो देश के साथ पिकमी के साथ साझेदारी की है फ़ोन पे ने। अब बात है श्रीलंका की, तो ये है मैप में श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? श्रीलंका की दो कैपिटल है, कोलंबो और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे। करेंसी क्या है? श्रीलंकन रुपये यहाँ की करेंसी है। प्रेसिडेंट कौन है? रनिल विक्रमसिंघे यहाँ के प्रेसिडेंट है। प्राइम मिनिस्टर की बात करें तो दिनेश गुणवर्धने यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, 10वां क्वेश्चन क्या है, हाल ही में कौन भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट बनी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, अनामिका राजीव। ये हैं अनामिका राजीव जो कि भारतीय महिला नौसेना हेलीकॉप्टर पायलट के रूप में स्नातक होकर इतिहास रचा है। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के पहले कमीशन प्राप्त नौसेना अधिकारी लेफ्टिनेंट जैम यंग तोशिवांग ने एक योग्य हेलीकॉप्टर पायलट के रूप में सफलतापूर्वक स्नातक की उपाधि भी प्राप्त की है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 11वां क्वेश्चन है, हाल ही में फ्रेंच ओपन 2024 पुरुष एकल खिताब जीता है, तो किसने जीता है? इस क्वेश्चन का right answer option A right होगा, कार्लोस अल्कराज। ये है कार्लोस अल्कराज जो कि 2024 फ्रेंच ओपन में कार्लोस अल्कराज ने टोक्यो ओलंपिक चैंपियन जर्मनी के अलेक्जेंडर ज़ेवरेव को 5 सेटों से हराया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 12वां क्वेश्चन है, हाल ही में विलियम एंडर्स का निधन हुआ है, वह कौन थे? तो ये है विलियम एंडर्स जो कि एक अंतरिक्ष यात्री थे। अंतरिक्ष यात्री थे विलियम एंडर्स जिनका हाल ही में निधन हुआ है, ठीक है ना। सेवानिवृत्त अंतरिक्ष यात्री विलियम एंडर्स चंद्रमा की परिक्रमा करने वाले पहले 3 मनुष्यों में से एक हैं जिन्होंने नासा के अपोलो 8 मिशन के दौरान अर्थ राइज की तस्वीर खींची थी। शुक्रवार को उनकी मृत्यु हो गई। वह जिस छोटे विमान को चला रहे थे वह वंशीगठन राज्य में दुर्घटनाग्रस्त हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की एक्सिम बैंक ने कहां अपना कार्यालय खोला है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, नैरोबी में।
नैरोबी में एक्सिम बैंक ने अपना कार्यालय खोला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, 14वां क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अपनी आत्मकथा सोर्स कोड my beginnings को लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का right answer option C right होगा। बिल गेट्स की यह आत्मकथा सोर्स कोड my beginnings को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, 15वां क्वेश्चन है, हाल ही में मोटो जीपी इंडिया 2025 का कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा मोटो जीपी इंडिया 2025 कहाँ आयोजित किया जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। Option A Bangalore, option B Greater Noida, option C Surat या ऑप्शन डी कोलकाता। इनमें से एक ऑप्शन राइट होगा जो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। आशा करता हूं कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें व अपने दोस्तों को शेयर करें जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। हाँ, हमारे यूट्यूब चैनल critical Study को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारे इंस्टाग्राम पेज critical study 31 को भी आप फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।